इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें इसमें हम बताएंगे ब्लड प्रेशर की बिमारी किन कारणों से होती है उसके लक्षन क्या है एवं ब्लड प्रेशर की बिमारी से होने वाले नुकसान और उससे बचाओ के उपायों के बारे में आजकल की खराब जीवन शैली की वजह से ब्लड प्रेशर की बिमारी एक आम समस्या बन चुकी है ब्लड प्रेशर दो प्रकार के होते हैं हाई ब्लड प्रेशर एवं लो ब्लड प्रेशर ये हर उम्र के लोगों में देखने को मिल सकता है शरीर में रक्त का दबाव 120 से 140 होने पर हाई बीपी और 80 से 90 होने पर लो बीपी होता है रक्त का दबाव अधिक होने पर उच्च रक्त चाप और कम होने पर निम्ल रक्त चाप कहलाता है ब्लड प्रेशर की समस्या किन कारणों से होती है ब्लड प्रेशर की समस्या के कारण कई होते हैं जैसे की शारीरिक श्रम का न करना, मांसिक तनाव का अधिक होना, गरिष्ट या अधिक तला और भुना हुआ भोजन करना, अधिक मोटा पाहुना, मदिरा धुम्रपान का सेवन करना, खराब जीवन शैली, अध्वा खानपान की गरबड़ी के कारण भी ब्लट पेरशर की समस्या होती है. रक्तचाप के बढ़ने से किनकिन समस्याओं का सामना करना पड़ता है. जब रक्तचाप बढ़ता है, तो सिर्दर्द, चक्कर आना, बेचैनी, सीने में दर्द, नीद ना आना, घबराहट, सास फूलना आधि हो सकता है. रक्तचाप के कम होने पर सुस्ती, निराशा, काम में मन नलगना घबराहट आदी होता है हाई बीपी से होने वाले भयानक परिणाम हाई बीपी की अधिक्ता से रदे रोग, एवं दिल का दोरा पढ़ना, ब्रेन हेमरेज अंधत्व, लक्वा, गुर्दे की खराबी, इसके अलाबा रदे की गती भी बंद होने की संभावना रहती है कई बार हाई ब्लड प्रेशर की वजह से आखों की कोई धमनी भी फट सकती है जो व्यक्ति को अंधा भी बना सकती है ऐसा माना जाता है कि हाई बीपी की बिमारी को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए क्योंकि इसका उचित इलाज न करने पर वह गंभीर रूप भी ले सकती है आईए अब जानते हैं हाई बीपी के लक्षन क्या-क्या है नर्वस सिस्टम का कमजोर होना लंबे समय तक सिर्दर्द का बने रहना शरीर में ठकान रहना सीने में दर्द गुसा ज्यादा आना सास संबंधित बिमारी का होना इसके प्रमुक लक्षन है अब जानते हैं हाई बीपी के कुछ सरल उपचारों के बारे में पहला प्रयोग आईरुवेद के अनुसार उच्च रक्तचाप में ओम शान्ती मंत्र का जब करने से और दो ग्राम पीपला मूल का सेवन करने से एवम निम्बू के रस में नमक डाल कर पीने से भी लाब होता है दुसरा प्रयोग रत्वेलिया अर्थात जल पीपली का पांच ग्राम रस दिन में एक बार पीने से हाई बीपी नियंत्रित होता है तीसरा प्रयोग एक ग्राम सर्प गंधा बूटी को दो ग्राम बाल छड़ बूटी में मिला कर देने से लाब होता है चंद्रकला रस की दो दो गोली सुभ़शाम देने से भी लाब होता है दो चम्मस त्रिफला चुण रातरी को सोते समय देने से भी इसमें लाब मिलता है अगर वात प्रकृति हो तो प्रातह तिल का 20 मिली तेल गरम पानी के साथ दे इससे उच्च रक्तचाप में लाब मिलता है इसके अलावा तनाव रहित रहना, दिल खोल कर हसना, रोज एक्सरसाइज करना, उचित मात्रा में डाइट लेना पानी जादा पीना भी हाई बीपी में फायदे मन साबित होते हैं अब जानते हैं लो बीपी के लक्षणों के बारे में लो बीपी अक्सर शरीर में आक्सीजन की कमी से होने वाली बिमारी है ऐसे में दिल को रक्त पंप करने में दिक्कत होती है जिस्ते स्तिती कई बार जान लिवा भी हो जाती है लो बीपी में विशेशकर्व रध लोगों में भ्रमगा होना भी पाया गया है थंड ज्यादा लगना, निरंतर बार बार सर्दी होना, चिपचिपापन, पीली तवच्चा तेवर उतली श्वांस, कमजोर और तेज नाडी स्पंधन का होना, चक्कराना या गपराहट महसूस होना शरीर में थकान रहना, फोकस की कमी होना, ज्यादा प्यास लगना, धुंदला दिखाई देना, सीने में दर्द होना, आदी लो बीपी के लक्षन माने गए हैं लो ब्लड ट्रेशर का शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है? लो ब्लड ट्रेशर की स्तिती में शरीर के अंगों में सही तरह से खोन की सप्लाई नहीं होती है, जिससे स्ट्रॉक, हार्ट अटेक, किड्नी फेलियर तक होने की संभावना भी होती है आम जिन्दगी में बीपी ज्यादा कम हो जाने पर रोगी बेहोश हो सकता है, अचानक अचेत होने पर उस इनसान के सिर में गंभीर चोटा सकती है ऐसे कई मामलों में ब्रेन हैम्रेज होने के भी केस देखे गए हैं अब जानते हैं लो बीपी से बचाओ एवं कुछ आयूर्वेदिक उपचारों के बारे में लो बीपी में लंबे समय तक भूखें न रहें नमक का सेवन करें, तुलसी के पत्तों को पानी में उबाल कर पिएं आमले के रस में शहद मिला कर सेवन करें टमाटर के रस में काली मिर्च मिला कर पीने से भी लाब होता है लो बीपी में लहसून की कलियों को छिल कर चार-पांस दिन धूप में सुखा कर काच की बरनी में भर कर उपर से शहद डाल कर रखते पंदरा दिन के बाद लहसून की एक दो कली को एक चमश शहद के साथ चबा कर एक ग्लास ठंडा दूद जो की फ्रिज में रखकर ठंडा न किया गया हो ऐसा दूद पीने से दोनों प्रकार के बलड प्रिशर में लाब होता है रुद्राक्ष की माला पहनने से भी हर प्रकार के ब्लड प्रिशर में लाब होता है आयुर्वेद के अनुसार हाई बीपी और लो बीपी वास्तों में कोई रोग ही नहीं है अपितु शरीर के किसी अन्य रोग के लक्षन है इसमें सर्व प्रथम तो घबराना नहीं चाहिए हर रोज बीपी की एलोपेथिक गोलियां लंबे समय तक खाते रहने से लीवर और किड़नी पर भी इसका खराब असर पड़ता है स्वास्ते के ऐसे अनेकों उपायों के साथ हमारी फिर मुलाकात होगी आप स्वस्त और सुखी रहें ऐसी हम कामना करते हैं हमारे मंगल में चैनल द्वारा ऐसे ही अनेकों स्वास्ते वर्दक उपाय हम आप तक पहुंचाते रहेंगे मंगल में चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें लाइक करें और शेर करना ना भूलें आप अपने विचार हमें कॉमेंट के माध्यम से भी बता सकते हैं धन्यवाद अपने अपने लाइकन को आप तक प्रेस करें